नेताओं के मिलने से जनता नहीं मिलती है। आज भी सुभाषपा के जो समर्थक हैं जिलों में, क्या भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व जिसकी उनके प्रति सोच अच्छी नहीं है, जिसकी सोच ही जातिवादी है, जो जाति विभेद के आधार पर अंतर करता है, द्वेष रखता है, जो बार बार आक्रामक हो जाता है, क्या उसकी सबकी मानसिकता बदल जाएगी? न तो सुभाषपा के समर्थकों को कोई जिलों में इस तरह की राहत होने वाली है, न ही भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नेताओं का चरित्र बदलने वाला है या उनकी जो सोच है वो बदलने वाली है। सरकार ने उन्हें सुरक्षा दे दी, हमारी शुभकामनाएं, वो सुरक्षित रहें, लेकिन जिलों में जिस आधार पे पीड़ित शोषित वर्गों का अन्याय अत्याचार होता रहा है, उससे वैचारिक रूप से लड़ा जाएगा और वैचारिक रूप से जो उनके साथ है वही लड़ पाएगा। और इससे पहले भी राजभर जी भाजपा के साथ अलायंस में थे, या अगर उनके गठबंधन में जाने से सारे लोगों की समस्याएं सुलटती तो उन्हें बाहर ही नहीं निकलना पड़ता। वो तो दूसरी बार जा रहे हैं, कोई पहली बार थोड़े जा रहे हैं। अभी तो केवल वाई श्रेणी की सुरक्षा मिली है उन्हें, इससे पहले तो कैबिनेट मंत्री खुद थे, परिवार में भी दो तीन लोगों पे लाल बत्ती थी, पार्टी के भी तीन चार लोगों पे थी, तब अपने समाज का भला नहीं कर पाए और लोगों को, आप लोगों के बीच में लंबी उन्होंने लड़ाई लड़ी कि समाज के साथ अन्याय हो रहा है। तो दो नेताओं के मिलने से वो अन्याय खत्म नहीं होगा, वो सोच और विचार बदलने से अन्याय खत्म होगा। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की न ये क्षमता है, न उनकी इच्छा है कि वो अपने कार्यकर्ताओं की दलित, बैकवर्ड, बेरोजगार, किसान, मजदूर, इनके प्रति मानसिकता बदल सकें।
बीएसपी में जाएंगे। तो ओम प्रकाश राजभर का क्या लगता है कि वो हमेशा इस तरह के बयान देते हैं और करते कुछ हैं, कहते कुछ हैं?
वो अपने वो वो नहीं, वो किसके साथ जाएंगे, कहाँ जाएंगे, कौन उन्हें लेगा, कौन नहीं लेगा, ये जिससे बात कर रहे होंगे वो दल बताएगा। हमारा कहना ये है कि हमने ओम प्रकाश राजभर जी और उनकी पार्टी को भरपूर सम्मान दिया। जितनी उनकी राजनीतिक स्पेस वो बनती थी उससे हम लोगों ने अपनी समझ से और ज़्यादा दी। अखिलेश यादव जी ने उन्हें साथ बिठाया, साथ चलाया, साथ सम्मान दे के कार्य किया। अब उनको ये अच्छा नहीं लगा, उनकी कोई मजबूरी है, उनकी कोई महत्वाकांक्षा है, क्या है ये वही बताएंगे। हमसे बेहतर उन्हें कुछ मिल रहा होगा जो हमारे पास नहीं है। सम्मान हमारे पास था, सरकार हमारे पास नहीं है, और भी सरकार के साथ बहुत सारी चीज़ें आती हैं वो हमारे पास नहीं है, वो भाजपा पे है। तो उन्हें जिस चीज़ की जो भी ज़रूरत होगी या जो उन्होंने महसूस किया होगा वो इसलिए वहाँ गए हैं, तो उन्हें वो मिल रहा होगा। उसकी अपनी सुविधा के हिसाब से वो तय करें वो कहाँ जाना चाहते हैं। हम अपनी राजनीतिक विचार और समझ के हिसाब से तय करेंगे कि कौन हमारे साथ रहता है, कौन नहीं रहता है। ओम प्रकाश राजभर जी को हमने तो नहीं निकाला है, वो खुद भाजपा के दफ्तरों में, भाजपा के नेताओं के दरवाजे गए हैं, तो वो अपना निर्णय जब ले लेंगे तो समाजवादी पार्टी भी अपना निर्णय ले लेगी।